किसी गांव में नहीं घुस पाएंगे, हर गांव में हर नाके पे किसान बैठा है। और आपने देखा हरियाणा में तो घुस ही नहीं सकते। देश नहीं बिकने दूंगा। और किया क्या, सौगंध मिट्टी की खाता हूं, देश नहीं बिकने दूंगा, छोड़ूंगा भी कुछ नहीं, सब कुछ खुद ही बेच दूंगा। ऐसे हालात पैदा कर दिए कि जिसकी वजह से आज उत्तर प्रदेश ये चुनाव से पहले हार चुके हैं। और इनका खेला की बजाय ऐसा पेला होगा जैसे हरियाणा के अंदर लठ लेके आगे आगे सरकार और पीछे पीछे किसान दौड़ रहे हैं। इनकी तो सरकार जा रही है UP में, इनको कौन घुसने देगा। हमने तो जीते जी ऑक्सीजन नहीं, मरने के बाद लकड़ियां नहीं, आगोश में माँ गंगा सुला रही है, कब आओगे देखने मोदी जी, माँ गंगा बुला रही है, माँ गंगा बुला रही है। डरते नहीं तुम्हारे बनाए झूठे मुकदमों से, और ज़्यादा ताकत से आएंगे, वक्त रहते मान जा, नहीं तो लोहे के कच्छे भी काम नहीं आएंगे, लोहे के कच्छे भी काम नहीं आएंगे। उत्तर प्रदेश में जो सरकार बैठी है इसको बॉर्डर के पार पेल देंगे और ये खेलना छोड़ देंगे। और इनके
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं 2022 में। पश्चिम बंगाल में जिस तरह से खेला हुआ है उसी तरह से जो है उत्तर प्रदेश में भी होने वाला है। क्यों होने वाला है, ये जो वजह जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। इसके जो अंदर की जो कहानी है, जो मेन स्टोरी है, जो अभी तक आपको पता नहीं है, वो आज मेन स्टोरी मैं आपको बताने वाला हूँ। इसको बताने के लिए कोई और नहीं, एडवोकेट जाने माने हमेशा आप देख रहे हैं, इनका वीडियो भी आज वायरल हो रहा है, इनके नाम पे टिकटॉक भी बन चुका है। साहेब सिंह आज हमारे साथ मौजूद है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार जी।
सर, सबसे पहला सवाल यही है, आपको क्यों लगता है कि उत्तर प्रदेश के इस बार के विधानसभा चुनाव में बहुत बड़ा खेला होने वाला है, वो कौन सा खेला है?
इनका खेला की बजाय ऐसा पेला होगा जैसे हरियाणा के अंदर लठ लेके आगे आगे सरकार और पीछे पीछे किसान दौड़ रहे हैं। हालात उत्तर प्रदेश में भी वही हो गए हैं। अब ऐसा पेला होगा कि हम वहाँ की जनता और इस उत्तर प्रदेश में जो सरकार बैठी है इसको बॉर्डर के पार पेल देंगे और ये खेलना छोड़ देंगे। और इनके हालात आपने देखिए, निकाय चुनाव में तीन हज़ार सीटों में से केवल मात्र छः सौ सीट जीत कर आए हैं। और आपको लगता है कि योगी जी मिलने गए थे अमित शाह से, किस लिए मिलने गए थे? अरे पैर पकड़ने गए थे मोदी के और अमित के कि जी आप किसानों को मना मना लीजिए, नहीं तो ऐसा पेला होगा कि यहाँ से ये भाजपा सफाया हो जाएगी।
भी अच्छी बात आपने कहा सर, खेला का नाम आपने दूसरा समझाया, पेला होगा जो भी होगा, लेकिन सवाल ये है कि जो किस तरह से खेला जो होगा, उनका जो जो गड़बड़ चल रहा है, आपने कहा अमित शाह से मिला, किस वजह से मिला, तो ये आपको कैसे पता चला?
वो इसलिए पता चला कि उत्तर प्रदेश में पिछले पाँच साल में जो उन्होंने सरकार चलाई है वो विकास के नाम पर नहीं चलाई, वो सरकार इन्होंने जाति धर्म और या कहते हैं कि दंगे के ऊपर सरकार चलाई है। आज इनकी पोल खुल चुकी है, उस पोल खुलने के डर के वजह से ये लोग आज दौड़ रहे हैं और ये चुनाव में आने से पहले ये सोच रहे हैं कैसे जनता को मुंह दिखाएंगे, इसलिए मुंह दिखाने लायक भी नहीं है। इसलिए उत्तर प्रदेश में खेला खेला होगा, जो ऐसा खेला होगा जो कभी आपने बंगाल में भी नहीं देखा होगा।
कैसे मान लिया जाए सर, क्योंकि उनका कहना है कि पश्चिम बंगाल में जो है वो अलग बात थी, वहाँ उनका जो है ज़्यादातर जो है पहुँच नहीं था, गढ़ नहीं था, लेकिन उत्तर प्रदेश में सब कुछ उन्हीं के हाथ में है, केंद्र की सरकार भी है और आपका राज्य सरकार भी है।
उसका सबसे बड़ा कारण है मोदी जी, क्योंकि आपने सुना होगा एक न्यूज़ और आई थी कि मोदी जी को उन्होंने चेहरा बनाना छोड़ दिया है, जिसके नाम पर इन्होंने पहले वोट मांगी थी। सबसे बड़ी वजह है कि मोदी की वजह से इन्होंने आज चुनाव ये हार चुके हैं, क्योंकि लोगों को आज दिन याद आज भी है जिस दिन मोदी जी गंगा के किनारे आए थे और बोला था माँ गंगा ने बुलाया है, माँ गंगा ने बुलाया है, मैं गंगा माँ के पास आया हूँ, गंगा माँ का बेटा आया हूँ। लेकिन उस दिन उनको वोट चाहिए थी और आज गंगा माँ के पास क्यों नहीं जाते? आज आपने हालात देखे हैं मेरी गंगा माँ के कैसे हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में या कहे कि UP में आकर बोली थी कि सौगंध मिट्टी की खाता हूं, देश नहीं बिकने दूंगा। और किया क्या? सौगंध मिट्टी की खाता हूं, देश नहीं बिकने दूंगा, छोड़ूंगा भी कुछ नहीं, सब कुछ खुद ही बेच दूंगा। ऐसे हालात पैदा कर दिए कि जिसकी वजह से आज उत्तर प्रदेश ये चुनाव से पहले हार चुके हैं। और बेचने के लिए छोड़ा क्या? आज आप देख सकते हो, मैं तो दो पंक्तियां सुनाने का काम करता हूं। बेच दिया, किसान बेच दिया, हिंदुस्तान बेच दिया, ईमान बेच दिया, अब तो हद कर दी बेचने में, कर सांसों का सौदा, ऑक्सीजन बेच दिया। ऑक्सीजन बेचने के बाद ये लोग किस मुंह से उत्तर प्रदेश में जाएंगे? वहां भी सैकड़ों लोगों की जान बिना ऑक्सीजन के गई है। इसलिए माँ गंगा की याद और गंगा किनारे मोदी जी गए थे और सौगंध मिट्टी की खाई थी, सब बातें झूठी निकली। इसलिए ये चुनाव से पहले हार चुके हैं और बार बार कहते हैं माँ गंगा बुला रही है, क्यों नहीं आते? अरे मोदी जी, सही बोलता हूं मैं, मैं दो पंक्तियों के माध्यम से बताना चाहता हूं कि जीते जी ऑक्सीजन नहीं, जीते जी ऑक्सीजन नहीं, मरने के बाद लकड़ियां नहीं, आगोश में माँ गंगा सुला रही है। कब आओगे देखने मोदी जी, माँ गंगा बुला रही है, माँ गंगा बुला रही है। जरा एक बार चुनाव में तो आकर देख ले। और हालात ऐसे हो गए हैं कि योगी जी के अलावा मोदी जी क्या कहें अमित जी, UP के चुनाव में वोट मांगने नहीं आ सकते।
ठीक है, आपका कहना है कि नहीं आ सकते मांगने, लेकिन क्यों नहीं आ सकते?
हालात ऐसे कर दिए। कितना झूठ बोला था, सारी झूठ तो पकड़ी गई थी इनकी। कितना झूठ बोला था इन्होंने, स्वच्छ भारत अभियान चलाऊंगा। क्या स्वच्छ भारत अभियान चलाया? अरे लोगों की जेबें साफ कर दी इन्होंने। अरे माँ बहनों की बेटे की जोड़ी हुई कमाई जो इन्होंने नोटबंदी की थी वो घर में सारी सफाई कर दी। ऐसा स्वच्छ भारत अभियान चलाया कि देश की तिजोरियां साफ कर दी। किस मुंह से वोट मांगने जाएंगे मोदी जी, अमित जी, और मैं तो कहूँ योगी जी भी आज वोट मांगने के लायक नहीं है।
अपने कह रहे हैं कि चलिए ठीक है, आपका बात मान ली जाए कि वो झूठ बोल रहे हैं, नोटबंदी किया, तमाम तरीके के वादे किए, एक भी पूरा नहीं हुआ। उसके बाद भी आज उनका हरियाणा में सरकार है, उत्तर प्रदेश में सरकार है, केंद्र में उनकी सरकार है, उनके साथ तो लोग है ही है ना। आपके कहने से क्या होगा?
ऐसा है, आपके कहने से भी कुछ नहीं होता। जो जो हरियाणा में सरकार है वो सरक चुकी है। हरियाणा में सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है। आप दिखाइए कहाँ हरियाणा में सरकार है। मैं तो कल देख रहा था हरियाणा के मुख्यमंत्री, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री आज मुंह छुपाकर घूम रहे हैं और किसानों के बीच में आना चाहते थे मुख्यमंत्री हरियाणा के, नकली किसान इकट्ठे किए थे। करनाल में कैमला गांव में आए थे और करनाल में हरियाणा के किसानों ने जूते मारकर मुख्यमंत्री को भगाया। इसलिए कहाँ पर वहाँ सरकार है और पंजाब में कहाँ सरकार है इनकी, कहाँ बंगाल में सरकार है। बड़े दावे थे बंगाल में कि जीत कराएंगे, अरे वहाँ तो मुँह की खाकर आए हैं। मेरे देश के किसानों ने, मेरे देश के किसान के संयुक्त मोर्चा जब बंगाल में गए थे उसी दिन यह प्रण किया था कि इनको हरा कर वापस आएंगे और इनकी बुरी हार हुई और इस तरह की हार हुई कि उस हार के डर के मारे आज ये उत्तर प्रदेश हार चुके हैं और ये उत्तर प्रदेश में वोट मांगने भी नहीं जाएंगे।
आप कह रहे हैं कि बार बार उनके डर से जो है वो नहीं जाएंगे, वोट नहीं मांगेंगे, लेकिन उनका आरोप ये है, उन जैसे नेताओं का आरोप है कि हकीकत में आप जैसे लोग डरते हैं।
अरे हम कहाँ डरते हैं? अरे एक कहावत सुनी थी आपने, वो कहावत भी इन्होंने बेईमान लोगों ने, झूठों ने, लोगों ने साबित कर दी। हम जब छोटे थे कहावत सुना करते थे कि मुंह के मुंह में राम राम बगल में छुरी। अरे जब ये चुनाव में आते हैं, जब पंजाब में आए थे, जब हरियाणा में आए थे, इनके मुंह में राम राम और बगल में छुरी हुआ करती थी। जब ये हरियाणा में, हरियाणा में जातियों को तोड़ने का काम किया, जाट और गैर जाट को लड़ाने का काम किया, UP में गए धर्मों को लड़ाने का काम किया, हिंदू मुसलमानों को तोड़ने का काम किया और राम के मंदिर पर नाम पर इन्होंने वोट मांगी थी, तो आज क्या घोटाला हुआ? आपने पता राम मंदिर में कितना बड़ा घोटाला किया इन्होंने। अरे राम के नाम पर भी इन्होंने लूट मचा कर रखी है और इसमें शामिल कौन है? जांच करा लीजिए, में सारे बड़े लोग शामिल होंगे। उसका सीधा सा मतलब था वो दो करोड़ रुपए जिस लोगों दो करोड़ में जो सौदा हुआ था वो अठारह करोड़ उसको चले जाते। बीच में दो लोग घुसे, वो भाजपा के लोग थे, महापौर के रिश्तेदार थे। सोलह करोड़ का घपले के लिए इन्होंने रजिस्ट्री सेम डे करानी पड़ी, उसको बाहर किया। इतना बड़ा घोटाला, राम के नाम पर घोटाला, और आरोप मेरे किसानों पर लगाते हैं, कहते हैं ये आंदोलन करने वाले लोग नक्सलवादी हैं, ये आतंकवादी हैं, और अब तो हमें आंदोलनजीवी बताया। और सच में कहता हूं कि हम आंदोलनजीवी हैं, हम आंदोलनजीवी हैं, हम लड़ेंगे, हम डटेंगे, हम आंदोलनजीवी हैं। आज लड़ने के लिए सड़कों पर आ गए। अरे तुम थे दंगा जीवी, तुम थे दंगा जीवी और आज चंदा जीवी बनकर आज राम का चंदा भी खा गए। तुम राम का चंदा भी खा गए। कितने शर्म की बात है, मेरे राम जी का चंदा भी इन लोगों ने खाने का काम।
UP में अगर भारतीय जनता पार्टी नहीं आती है, आपका जैसा कहना है 2022 में, तो फिर कौन है आपका सहारा, कौन है? या खुद लड़ेंगे आप या किसका सहारा लेंगे आप?
देखिए, किसान संयुक्त मोर्चा ऐलान कर चुका है कि कोई चुनाव में नहीं लड़ेंगे, खुद चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन भाजपा को हराने का काम करेंगे। जो भाजपा को हराने का काम करेंगे, हमारा किसी पार्टी के पक्ष में वोट मांगना नहीं है, हमारा पार्टी के पक्ष में सिर्फ इसके खिलाफ खड़े होने का काम है। जो इस निकम्मी गूंगी बहरी सरकार को हराने का काम करेगा, हम चाहेंगे उसको वोट दे दें। जैसे बंगाल में हमने कहा था, किसान संयुक्त मोर्चा के नेताओं ने कहा था, भाजपा को हराने के लिए उसको वोट दे दीजिए जो इनको हरा सकता है। और वही ऐलान हमारा संयुक्त मोर्चा का UP के लिए है कि जो इनको हराएगा उसको वोट दे दीजिए। हम इनको जीतने देना नहीं चाहते और ये जीतेंगे भी नहीं, इनको जूते मारकर भगाएंगे। देखना कैसे हालात होने वाले हैं। UP में तो खुद आज की तारीख में योगी डरे हुए हैं, वो तो खुद चुनाव लड़ना भी नहीं चाहते। उन्होंने तो मना कर दिया कि मैं चुनाव में उतरना नहीं चाहता जी, कोई ऐसा काम नहीं किया कि जनता को जाकर मुंह दिखाए। तो मैं तो ये कहना चाहूँगा, मुख्यमंत्री को कहना चाहूँगा, योगी को कहना चाहूँगा, मोदी को कहना चाहूँगा कि मोदी जी, डरते नहीं आंधियों तूफानों से, डरते नहीं आंधियों तूफानों से, डरते नहीं तुम्हारे बनाए झूठे मुकदमों से, डरते नहीं तुम्हारे बनाए झूठे मुकदमों से, और ज़्यादा ताकत से आएंगे, वक्त रहते मान जा, नहीं तो लोहे के कच्छे भी काम नहीं आएंगे, लोहे के कच्छे भी काम नहीं आएंगे। इनके हालात ऐसे होने वाले हैं।
गुज्जर साहब, एक सवाल मैं यहाँ से भी ले लेता हूँ कि आज देश में जो है, जिस जो बोलता है, जो बेबाक तरीके से बोलता है, खुलकर बोलता है, उसके खिलाफ कुछ ना कुछ, जैसा आप कह रहे हैं, झूठे आरोप लगा दिया जाता है।
मेरे खिलाफ, हाँ वो बताऊंगा मैं।
तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या लोगों को डर लगता है? तमाम बड़े लोगों को डर लगता है, कैमरा के पीछे बोलते हैं, लेकिन आज आप कैमरा के सामने बोलते हैं, आपको डर नहीं लगता?
देखिए, हमारा डर तो पहले से निकल चुका था। मैंने तो एक बात और बत-, बत-, बताई थी कि आज मैं काफ़ी दिनों बाद यहाँ बॉर्डर पर आया हूँ, देखा कि मैंने वही जोश और जुनून आज लोगों में, किसानों में देख रहा हूँ। और मैं तो यही कहता हूँ कि जो जोश और जुनून है रगों में हमारी देशभक्ति का और रगों में तुम्हारी अंग्रेजों का खून है। सबसे बड़ा कारण यह है, जो हमारे में जोश आप देख रहे हैं, ये देशभक्ति का जोश है। हमारे पूर्वज जो थे वो देशभगत थे और इनके जो पूर्वज थे अंग्रेज थे। हमारा डर निकल चुका है। और आपने पूछा कि भाई इसके खिलाफ आपके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, हाँ हो चुकी है। मेरे परिवार के ऊपर झूठे मुकदमे बना दिए गए हैं, कई मुकदमे झेल रहे हैं। जो मैं वहाँ से आता हूँ तो मैं इनका डर निकल चुका है। हमें परवाह नहीं, एक बना दो, दस बना दो, बीस बना दो। अंग्रेज लोग भी तो यही किया करते थे, वो भी तो डरा कर मुकदमे बनाकर लोगों को जेल में डाला करते थे। तो मुकदमे की बात तो छोड़िए, हम तो जेल में जाने के लिए तैयार हैं। इस निकम्मी बहरी गूंगी सरकार से डरने वाले नहीं हैं। और मोदी की पोल पहले खोली थी, आज भी खोली है और आगे भी हर दो पंक्तियों में इसकी पोल खोलने का काम करेंगे। हम डरने वाले नहीं हैं। हम अंग्रेजों से टकराए थे, हम तो मुगलों से टकराए थे, इनकी क्या औकात है। मारकर भगाया। कल आपने देखा, कल दुष्यंत जी घूमे थे, लोग जूते मार के ढूंढ रहे थे उसको, उसको काले झंडे दिखा रहे थे, खट्टर को हमने भगाया। और मैं तो कहता हूँ डरने वाले नहीं हैं। हरियाणा में हरियाणा नाम, हरियाणा सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं रही। मेरी तो आपके चैनल के माध्यम से है, इनसे बच के रहें, इनको वोट ना दे। और मैं तो कहता हूँ वोट की क्या, इनको तो किसी गाँव में ना घुसने दे। और होगा भी ऐसा, किसी गाँव में नहीं घुस पाएंगे। हर गांव में हर नाके पे किसान बैठा है। और आपने देखा हरियाणा में तो घुस ही नहीं सकते, सरकार होने के बावजूद, अभी एक साल पहले सरकार आई है उसके बावजूद घुसने नहीं देंगे। इनकी तो सरकार जा रही है UP में, इनको कौन घुसने देगा। हमने तो पहले भी बताया था कि खट्टर को भगाया हमने, आपने देखा करनाल में खट्टर को भगा दिया, हिसार में दुष्यंत को भगा दिया, इनकी औकात हरियाणा में तो रही नहीं। खट्टर को भगाया हमने, दुष्यंत को भगाया हमने, तुम्हारी क्या औकात, तुम्हारी क्या औकात, तुम्हें भी तुम्हारे आओगे तुम बार बार, तुम्हारे हर राहों में नाके लगा देंगे। अरे आओगे बार बार, हर बार भगा देंगे। हमने हरियाणा में भगाने का काम कर दिया, UP में अब ये चले जाएंगे, चुनाव से पहले छोड़ जाएंगे। मोदी भी रो रहा है, योगी भी रो रहा है, और जैसे योगी पहले रोया था आज जाके रो रहा है, इसलिए UP में इनका सफाया हो चुका है।
एक छोटा सा सवाल और आखिरी सवाल, UP में क्या होगा?
UP में तो ये किसान विरोधी, महाचोर, निकम्मी, दंगेबाज और ये धर्म को लड़ाने वाली और जातियों को तोड़ने वाली सरकार आज की तारीख में जा चुकी है। बस केवल मात्र रिजल्ट आना है और जिस दिन रिजल्ट आएगा, जो बात मैं बोल रहा हूँ, किसानों ने फैसला कर लिया है, इसको चलता करेंगे। सरकार किसी की भी आए, ये रहने वाले नहीं है।